नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी। बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता नजर आ रहा है। लेकिन वो जानने से पहले आपको बता दूं, आ गई है एक ऐसी ऐप जो ओमिक्रॉन में भी यानी कि लॉकडाउन की परिस्थितियों में भी आपका भरपूर फायदा, आपका भरपूर लाभ जिससे कमा सकते हैं, भरपूर पैसा कमा सकते हैं। लॉकडाउन की चिंता नहीं करनी पड़ेगी या आपको दुकानदारी का अगर कोई किसी भी तरह से टेंशन हो रही है तो उसका भी जिम्मा अब इस ऐप का होगा। आपको बता दूं, ऐप का नाम है my big bliss app, M Y my B I G B L I double S, my big bliss. तो माई बिग ब्लिस एक ऐसी ऐप है जिसके द्वारा आप ऑनलाइन कार अपना सामान बेच सकते हैं। ये एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। आपको इस पर ऑनलाइन सामान बेचने करना छोटा सा ये काम होगा कि फटाक से अपना फ़ोन उठाना है, माई प्ले स्टोर पर आप प्ले स्टोर पर जाना है, ऐप को डाउनलोड कर लेना है और इस पर खुद को रजिस्टर कर अपनी दुकान बना लेनी है, स्टोर बनाना है, रजिस्टर होना है और उस पर अपने प्रोडक्ट्स लाइव कर देने हैं जो भी आप अपना सामान बेचना चाहते हैं। ये ऐप ओमिक्रॉन के दौरान आपकी सेल्स को सिर्फ बचाएगी नहीं बल्कि बढ़ाएगी भी। तो आपको बता दूं कि अगर आप कोई स्टूडेंट हैं या फिर गृहिणी हैं या फिर अपना कोई साइड बिजनेस करना चाह रहे हैं, कोई नई दूसरी इनकम जनरेट करना चाह रहे हैं, तो इस ऐप के ज़रिए आप वैसा कर सकते हैं और भरपूर लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन चार्ज कुछ नहीं देना, ना ही किसी तरह की कोई फीस देनी है। ऐप बिल्कुल फ्री है, फ्री में ही डाउनलोड होगी और फ्री में ही इस पर आप कारोबार कर सकते हैं। इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं कृषि फसलों के वायदा बाजार की, कैसा कारोबार देखने को मिल रहा है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे कैसा सीड से। तो हम देख रहे हैं कि कैसा सीड का दिसंबर वायदा शाम के कारोबारी सत्र में हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन छः हज़ार बानवे पर कारोबार करता नजर आ रहा है। लगभग डेढ़ फीसदी से ज़्यादा की गिरावट है। हम देख रहे हैं कि कैसा सीड का वायदा बाजार जो आज शुक्रवार के दिन हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन सुबह तक बासठ सौ के लेवल्स पर सस्टेन हो रखा था, बासठ सौ के लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा था। अब वही कैसा सीड का वायदा बाजार 6000 के दायरे में कारोबार करता नजर आ रहा है। क्लोजिंग होते होते, क्लोजिंग होने भी कुछ ही समय बचा है, बस कुछ ही घंटे बाकी हैं और क्लोजिंग होते होते कैसा सीड का वायदा बाजार 6000 के दायरे में एक बार फिर से देखने को मिल सकता है और हो सकता है कि जो गिरावट है वो और ज़्यादा भी गहरा जाए। आपको बता दें कि कैसर की न्यू अराइवल्स आ जाएंगी मंडियों के अंदर जनवरी फरवरी में नए साल तक, और फिर उसके बाद जो एक्सपोर्ट डिमांड हमने पिछले साल चाइना की तरफ से देखी थी कैसे की, वो भी इस बार देखने को नहीं मिली है। पिछली बार चाइना की तरफ से कैसे की अच्छी खासी एक्सपोर्ट डिमांड थी, अच्छी खासी निर्यात मांग थी, जिसकी वजह से कैसे की कीमतों में काफ़ी अच्छा उछाल आया था। लेकिन इस बार ऐसा देखने को नहीं मिला है क्योंकि कोरोना है और कोरोना के बाद से भी अमेरिका और भारत के जो व्यापारिक रिश्ते हैं वो भी कुछ ज़्यादा खास देखने को नहीं मिले हैं। दूसरा, जो घरेलू डोमेस्टिक मांग है, यानी कि जो घरेलू मांग है कैसे की, चाहे किसी भी इंडस्ट्री से हो, वो भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है, है लेकिन उसमें भी धीरे-धीरे सुधार हमने बीच में देखा था, जिसकी वजह से कीमतें अभी भी 6000 के ऊपर सस्टेन है, लेकिन एक सीमित दायरा देखने को मिल रहा है। घरेलू बाजार के घरेलू बाज़ारों की जो मांग है कैसे की, वो इतनी देखने को नहीं मिली है जो कि कीमतों को अचानक से अच्छी तेज़ी की ओर लेके जाए। इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि कैसे सीड का वायदा बाज़ार एक सीमित दायरे में ट्रेड करता नजर आ रहा है। खास करके वायदा बाज़ारों में। वायदा बाज़ार में निचले स्तर से कभी-कभार खरीदारी तो ज़रूर निकलती है, लेकिन ऊपरी स्तर पर सस्टेनेबिलिटी नहीं देखने को मिलती है। अगर वहाँ पर सस्टेनेबिलिटी नहीं देखने को मिलेगी, लगातार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती रहेगी, तो कैसे सीड का वायदा बाजार एक सीमित दायरे में ही रहेगा। कुछ जानकारों का ये भी मानना है कि कैसे सीड हो सकता है कि 6000 के नीचे लुढ़क कर 5800 के भी लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आए और 5800 से लेकर 6000 का एक दायरा भी दिखा दे तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। इसके साथ बात करें यहाँ से अगर अब बिनौला खल की, तो हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का दिसंबर वायदा 2860 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 2917 का हाई लगा चुका है, मामूली सी करेक्शन है। कल के कारोबारी सत्र में आपने बिनौला खल में 2900 का लेवल टच होते हुए देखा था, 2900 का लेवल लगते देखा था। वही लेवल हमने आज सुबह भी आते हुए देखा कि सुबह बिनौला खल 2900 के ऊपर ट्रेड करता नजर आया। अभी भी 2917 का हाई लगा हुआ है, लेकिन 2900 के लेवल्स पर ट्रेडिंग देखने को नहीं मिल रहा है। हाई भले ही लगा हो, लेकिन 2900 के लेवल्स पर अब ट्रेडिंग देखने को नहीं मिल रही है। शाम कारोबारी सत्र होते होते हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन बिनौला खल में हल्की सी मामूली सी करेक्शन बनती नजर आ रही है। लेकिन जानकारों के मुताबिक इससे एक बात ज़रूर साफ हो गई है कि बिनौला खल जो 2900 का लेवल छू नहीं पा रहा था, टच नहीं कर पा रहा था, वहां से अब बिनौला खल ने एक अच्छा ब्रेकआउट लेवल दिया है। और आगे जो बाजार के जानकार हैं उनको यही उम्मीद है कि बिनौला खल अब आने वाले समय में 2900 के लेवल के बाद 3000 के भी पार जाता नज़र आ सकता है। बिनौला खल जब रफ्तार पकड़ेगा कीमतों में तो एकदम से तेज़ी पकड़ेगा और तेज़ी के ओर जाता नज़र आएगा। वहीं साल 2022 में बिनौला खल आपको काफ़ी शानदार मुनाफा देता नज़र आ सकता है। जानकारों के मुताबिक जो हाजिर व्यापारी हैं और जो वायदा व्यापारी हैं वो साल 2022 तक बिनौला खल में अपना स्ट्रेटेजी बनाकर चल सकते हैं। मार्च 2022 तक बिनौला खल आपको काफ़ी बेहतरीन मुनाफा देता नज़र आ सकता है। दूसरा, हम बात करें अगर बिनौला खल की मांग की, तो बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो डेयरी और पोल्ट्री सेक्टर से निकलती नज़र आ सकती है। तो बिनौला खल की कीमतों में अभी रफ्तार तो हमने बनती देखी है कि स्टार्टिंग तो हो गई है, अभी ये रफ्तार 2022 के मार्च तक अभी ये जारी रह सकती है।
बात करें यहाँ से अगर आप मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया का जनवरी वायदा 8760 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, सवा एक फीसदी की तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि धनिया अब पिचासी सौ के बाद छियासी सौ, सतासी सौ के लेवल्स पर सस्टेन होकर चल रहा है। 9000 के ऊपर का भी लेवल हमने हाल ही में इस कारोबार सप्ताह आते हुए देखा था, लेकिन वहाँ पर सस्टेनेबिलिटी अभी भी देखने को नहीं मिली है धनिया की कीमतों में। आपको बता दें कि इस बार धनिए की जो पाइपलाइन है वो बिल्कुल खाली पड़ी हुई है, बुआई भी घटी है धनिए की, और शादी का सीज़न चल रहा है, शादी ब्याह में खाना बनता है, मसालों की मांग रहती है, तो वेडिंग सीज़न के चलते भी जो धनिए की जो मांग है वो भी ठीक ठाक देखने को मिल रही है। और बुआई घटी है, पाइपलाइन खाली है, मंडियों में इतना स्टॉक नहीं है, काफ़ी शॉर्टेज देखने को मिल रही है धनिए की मंडियों के अंदर, और वायदा में भी कीमतें ठीक ही देखने को मिल रही हैं, जिसकी वजह से धनिया वायदा में और हाजिर में आगे जाके तेज़ी ही देखने को मिलती रहेगी। आपको बता दें कि जो मार्केट एक्सपर्ट्स हैं वो यही बता रहे हैं कि धनिया के अंदर हाजिर में और वायदा दोनों की बात कर रहा हूँ मैं, ये साल 2022 के जो शुरुआती तीन महीने होंगे वो काफ़ी अच्छे रहेंगे धनिया के लिए। धनिया वायदा और हाजिर में साल 2022 में भी आपको काफ़ी शानदार मुनाफा देता नज़र आ सकता है, क्योंकि इस बार शॉर्टेज इतनी है, पाइपलाइन इतनी है, तो धनिया की कीमतों में उछाल ही देखने को आगे भी मिलता रहेगा। बात करें धनिया के बाद अब यहाँ से अगर जीरे की, तो जीरे का दिसंबर वादा देख रहे हैं 16,240 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है एक फीसदी की तेजी के साथ, और जो जनवरी वादा है वो 16,225 पर है। देख रहे हैं कि जनवरी वादा, दिसंबर वायदा जीरे का 16,200 के ऊपर निकला है। सुबह के कारोबारी सत्र में जीरे का वायदा बाजार 16,100 के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा था। अब वहाँ से शाम के कारोबारी सत्र में जीरे की कीमतों में अब जाके कहीं कुछ एक हल्की सी बढ़त देखने को मिली है, लेकिन ये बढ़त अभी भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है। अभी भी अगर 16,100 के ऊपर सस्टेन होता है तो हो सकता है कि यहाँ से कुछ खरीदारी निकले वायदा में और जीरा 16,500 तक जाता नजर आए। लेकिन अब जब तक ऐसी उठापटक रहेगी तो जीरे की तो इस कीमतों में एक ऐसी सीमित दायरा देखने को मिलता रहेगा। आपको बता दें कि जीरे की जो निर्यात मांग है उसमें गिरावट देखने को मिली है, जिसकी वजह से वायदा में भी जीरे की कीमतों पर असर पड़ता दिखाई दिया है। वहीं कुछ वहीं कुछ राज्यों में जीरे की जो बुआई है इस बार कुछ पिछड़ती नजर आई है, जिसकी वजह से जीरे की कीमतों को सपोर्ट मिलता रहेगा। आपको बता दें कि दिसंबर अंत होने को है, दिसंबर अंत होते होते और जनवरी 2022 शुरू होते होते जीरे की कीमतों में निर्यात मांग दिखना शुरू हो जाएगी और इसका जो असर है जीरे की कीमतों पर भी पड़ता नज़र आएगा। तो जीरे की जो निर्यात मांग है दिसंबर के अंत तक पिकअप होनी शुरू हो जाएगी, जो जीरे की कीमतों को आगे तेजी की ओर लेके जाएगी। जनवरी 2022 और फरवरी 2022 ये दो महीने ऐसे रहेंगे जिनमें मार्केट एक्सपर्ट्स बता रहे हैं कि जीरे की कीमतों में शानदार तेजी देखने को मिलेगी और जो लेवल्स होंगे वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव होंगे। तो जीरे में भी नए साल में अच्छी तेजी देखने को आप लोग को मिलती रहेगी।
चाहे वायदा में हो चाहे हाजिर हो, दोनों ही बाज़ारों में जीरे की कीमतों में आपको काफ़ी शानदार तेज़ी देखने को मिलती रहेगी। बात करें यहाँ से अगर अब हल्दी की, तो हल्दी में हम देख रहे हैं कि ज़्यादा खास उछाल नहीं है। जानकारों का यही कहना है कि हल्दी की क्रॉप भले ही डैमेज हुई हो इस बार दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में, जिसका असर हल्दी की कीमतों में कुछ सपोर्ट के तौर पर देखने को मिल जाए, लेकिन इस बात को भी नहीं भूलना है कि हल्दी की एक्सपोर्ट डिमांड ज़्यादा खास नहीं है, और या फिर ऐसा भी कह सकते हैं बिल्कुल ना के बराबर या है ही नहीं, ऐसा भी कहा जा सकता है। और दूसरा, हल्दी की जो बुआई है ठीक ठाक देखने को मिल रही है, कैरी ओवर स्टॉक भी काफ़ी ठीक ठाक ही बताया जा रहा है, कोई कमी नहीं है हल्दी की स्टॉक की किसी भी तरह से, जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों में एक अच्छा उछाल देखने को नहीं मिल रहा है। जो मार्केट के एक्सपर्ट्स हैं, मसाला व्यापारी हैं, उनका यही कहना है कि जब तक हल्दी की कोई अच्छी एक्सपोर्ट डिमांड यानी कि निर्यात मांग निकल के सामने नहीं आ जाती है, तब तक हल्दी की कीमतों में कोई ज़्यादा उछाल देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि कुछ छुटमुट खरीदारी बनती नज़र आ जाए, जैसे अब विंटर सीज़न है, ओमिक्रॉन ने दस्तक दे दी है भारत में, तो हो सकता है हल्दी की थोड़ी खपत बढ़ जाए, क्योंकि लोग हल्दी वाला दूध का सेवन सर्दियों में ज़्यादा करते हैं अपनी इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करने के लिए, और वैसे भी कोरोना चल ही रहा है तो काढ़े में भी और वैसे भी इस्तेमाल किया ही जाता है हल्दी को इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर। तो हो सकता है कि सर्दी में थोड़ी कंजप्शन बढ़ जाए हल्दी की, लेकिन कीमतों में कोई ज़्यादा ज़ोरदार उछाल देखने को नहीं मिलेगा। बात करें यहाँ से अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो हम देख रहे हैं कि ग्वार गम का दिसंबर वायदा 11,240 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, लगभग आधे फीसदी की करेक्शन है। और ग्वार सीड का दिसंबर वायदा 6073 पर लगभग दो फीसदी की गिरावट के साथ। हम देख रहे हैं कि ग्वारगम और ग्वार सीड जो लगातार तीन से चार ट्रेडिंग सेशंस तक काफ़ी अच्छे उछाल के साथ ऊपरी सर्किट के साथ ट्रेड करते नजर आ रहे थे, अब उसी ग्वारगम और हल्की सी करेक्शन बनती नजर आ रही है। जो कीमतें हैं वो ऊपरी स्तर से अब धीरे-धीरे फिसलती नजर आई है। आज हफ्ते के आखिरी कारोबार दिन क्लोजिंग होते होते, क्लोजिंग होने में थोड़ा टाइम है, लेकिन जो कीमतें हैं वो गिरना शुरू हुई हैं। लेकिन जानकारों का ये कहना है कि ये जो खरीदारी निकली थी ग्वार गम में, इसके बाद अभी एक मुनाफा वसूली भी बनेगी, जो कि हम आज से बनता देख रहे हैं कि आज से मुनाफा वसूली ग्वार की कीमतों में बनना शुरू हो गई है। लेकिन जानकारों के मुताबिक ग्वारगम ग्वारसीड में जब मुनाफा वसूली के बाद निचले स्तर दिखेंगे तो निचले स्तर से फिर से ग्वारगम ग्वारसीड की कीमतों में तेजी निकल आएगी और खरीदारी भी निकलेगी। तो फिर से ग्वारगम ग्वारसीड में जो हमने लेवल्स देखे थे अभी 11,500, 11,550 तक, वो लेवल्स फिर से अचीव होते नजर आएंगे, फिर से दिखेंगे एक मुनाफा वसूली आने के बाद, जो कि आज से बनना शुरू हो गई है। और ग्वार सीड में भी बासठ सौ पचास, तिरसठ सौ तक लेवल्स आगे जाके दिखते नजर आएंगे। अगर मुनाफा वसूली बनती है और निचले स्तर से खरीदारी निकलती है तो मार्केट एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग ग्वार में जो मैंने लेवल्स बताए हैं अभी वो देखने को मिल सकते हैं।
बात करें यहाँ से अगर आप सोयाबीन की, तो सोयाबीन का दिसंबर वादा देख रहे हैं तिरसठ सौ साठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आज देख रहे हैं कि सोयाबीन में हमने ढाई फीसदी की करेक्शन तो शाम में बनती नजर आ रही है। वहीं दोपहर की कारोबारी सत्र में हमने सोयाबीन में एनसीडीएक्स के दिसंबर वायदे में तीन फीसदी की गिरावट बनती देखी थी लगभग। आपको बता दें कि ओमिक्रॉन ने भारत में दस्तक दे दिया है और अब किसानों को चिंता सताने लगी है कि उन्होंने जो सोयाबीन इतने महीनों से मेहनत करके कीमतें बढ़ाने के लिए स्टॉक करके रखी हुई थी, कहीं उसके दाम ना घट जाएं। इसकी वजह से किसानों ने अब अपनी सोयाबीन की बिकवाली करना शुरू कर दी है। आपको बता दें कि किसानों ने लगभग तीन महीने से ज़्यादा सोयाबीन का स्टॉक करके रखा हुआ था, लेकिन अब धीरे-धीरे बिकवाली शुरू कर दी है। दूसरा, उनको ये भी चिंता सता रही है कि पोल्ट्री के कहने पर कहीं सरकार सोया खली का आयात ना कर दे, जैसा सरकार ने पहले करा था। लेकिन सरकार साफ कर चुकी है, सरकार सोया खली का आयात नहीं करेगी, तो किसानों को उससे, लेकिन जो किसान है उनको अभी भी चिंता सता रही है कि सरकार कहीं आगे जाके कोई अपना दूसरा फैसला ना ले दे जिसकी वजह से उनकी सोयाबीन के दाम गिरते नजर आए। तो इसलिए अब किसानों ने मजबूरी में धीरे-धीरे सोयाबीन को लिक्विडेट करना शुरू कर दिया है। वहीं दूसरा, विदेशों के ऊपर नज़र डालें तो साउथ अमेरिका के अंदर अच्छी बारिश के चलते सोयाबीन के उत्पादन में कुछ बढ़ोतरी संभव है, जो कि वैश्विक सप्लाई में सोयाबीन में कुछ मददगार साबित हो सकता है। वहीं से बात करें अगर जो नोपा की यानी national oil seed processors association का जो आंकड़े निकल के सामने आए, उनके अनुसार अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में जो क्रशिंग है सोयाबीन की, यानी जो सोयाबीन की जो पेराई है, उसमें ढाई फीसदी की गिरावट बनती नजर आई है, जिसकी वजह से सोयाबीन में इसका जो रुख है वो कुछ सकारात्मक देखने को मिल सकता है भारतीय तेल तिलहन के बाजार पर। लेकिन ये जो तेजी का जो रुख है ये कितने दिन तक कायम रहता है ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि सोयाबीन पर अभी वैश्विक बाजारों का बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं होता है। वह जो वैश्विक तेल तेल तिलहन बाजार हैं वो भारतीय तेल तिलहन की कीमतों पर काफ़ी अहम योगदान देते हैं, क्योंकि जो भारत है पूरी पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर नहीं है खाद्य तेलों के मामले में, जिसकी वजह से भारत को काफ़ी बड़े पैमाने पर खाद्य तेल का आयात करना पड़ता है विदेशों से। और अगर विदेशों में कुछ भी घटबढ़ होती है, कीमतें घटती हैं या बढ़ती हैं, तो उसका असर भारत की तेल तिलहन की कीमतों पर ज़रूर पड़ता नजर आता है। और वही हमने सोयाबीन पर भी ऐसे होते हुए देखा। अभी हाल फिलहाल में वायदा बाजार की बात करूं तो अगर सोयाबीन में एक सीमित दायरा रहेगा जो नीचे में 6000 से लेकर ऊपर में अड़सठ सौ तक का रहेगा। अभी कीमतें इसी दायरे में घूमती नजर आएंगी। लेकिन कुछ मार्केट एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि सोयाबीन हो सकता है कि जनवरी 2022 तक 7000 का भी लेवल वायदा की कीमतों में दिखा दे। तो जिन किसानों ने सोयाबीन अपना स्टॉक कर रखा है, तो हो सकता है कि नया साल उनके लिए कुछ खुशखबरी वाला साबित हो जाए, अगर कोई फैसले नहीं आते हैं और कुछ नीतियाँ नहीं आती हैं तो। वहीं हाजिर वहीं बात करूँ वायदा की, तो वायदा में एक्सपर्ट्स के मुताबिक सोयाबीन 7000 तक जाती नज़र आ सकती है या फिर उसके आसपास जाती हुई नज़र आ सकती है। अड़सठ सौ तक और 6900 तक तो हमने देख ली है और 7000 तक के भी लेवल दिखा सकती है अभी सोयाबीन जनवरी 2022 तक, अभी मार्केट एक्सपर्ट्स का ये मानना है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन आंसर सेशन कर लेते हैं, दर्शक जुड़े हुए हैं। प्रकाश वार्ष्णेय जी हैं, सीपीओ तेल में बताया। प्रकाश जी, सर्दियों में सीपीओ की जो डिमांड है वो कमी रहती है भारत में, क्योंकि हमने देखा है कि अक्सर जो सीपीओ है वो तेल जम जाता है विंटर में, जिसकी वजह से इसकी जो डिमांड है वो थोड़ी कम होती नज़र आ सकती आती है। हमने वायदा में देखा है कि सीपीओ में ज़्यादा घटबढ़ नहीं देखने को मिल रही है, हालांकि जो ट्रेंड है वो थोड़ा डाउन साइड ही देखने को मिला है, कोई ज़्यादा खास तेज़ी मंदी सीपीओ में बनती नज़र नहीं आ रही है। हमने इसके जो इंपोर्ट्स हैं ठीक ठाक होते हुए देखे हैं सीपीओ के, हालांकि अभी जो प्रोडक्शन है वो टाइट रहने के चलते सीपीओ में थोड़े हल्की फुल्की बढ़त देखने को मिली थी। अभी मार्केट सेंटीमेंट्स कुछ ऐसे बने थे जिसकी वजह से सीपीओ में एक हल्की बढ़त देखने को मिली थी, लेकिन बहुत लंबी तेजी आ जाए अभी ऐसी हाल फिलहाल में उम्मीद नहीं हो पा रही, नहीं देखने को मिल रही है। अमोल चौहान जी है, बिनौला खल को लेकर सवाल आ रहा है। अमोल चौहान जी, बिनौला खल के बारे में हमने अभी आपको बताया था कि बिनौला खल की कीमतें 2022 मार्च 2022 तक आपको काफ़ी शानदार मुनाफा देती नज़र आ सकती हैं, चाहे हाजिर हो चाहे वायदा बाज़ार हो, चाहे वायदा बाज़ार हो। सोया खली यानी माफ़ कीजिएगा यानी बिनौला खली यानी कपास खली की जो कीमतें आपको शानदार मुनाफा देती ज़रूर नज़र आएंगी। हम Market Times TV पर लगातार अपने चैनल पर बिनौला खल की रोज़ाना वीडियोस अपलोड करते हैं, आप वो वीडियोस भी रोज़ाना देखा करें, आपके लिए ज़रूर लाभदायक साबित होंगी। और इससे पहले भी हमने अपने चैनल पर सोए बिनौला खल के बारे में काफ़ी वीडियोस अपलोड की हुई हैं, जिनमें साफ-साफ बताया गया है कि जो मार्केट एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि बिनौला खल अड़तीस सौ से चार हज़ार तक भी जाता नज़र आ सकता है, तो आप वो वीडियोज़ भी जाकर देख सकते हैं। पोल्ट्री और इंडस्ट्री की भी डिमांड बिनौला खल की ठीक-ठाक रहेगी। तो आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे YouTube channel market times TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप अपने कुछ विचार साझा करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स छोड़ सकते हैं, या फिर आप किसी कम्युनिटी के ऊपर न्यूज़ चाहते हैं तो वो भी कम्युनिटी कमेंट सेक्शन में छोड़ सकते हैं। हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे आपके लिए उन कम्युनिटीज़ पर न्यूज़ बनाने की और आपके लिए न्यूज़ लाने की। फिलहाल बाज़ार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।